गेहूं पर मंडराया संकट। दरअसल अप्रत्याशित बारिश और ओलावृष्टि ने भारत की महत्वपूर्ण गेहूं फसल पर कहर बरपाया है, जिसके चलते कटाई में देरी देखने को मिली है और उत्पादन घाटे पर चिंता बढ़ गई है। दरअसल गेहूं के भंडार खत्म होने से और आयात के प्रति राजनीतिक अनिच्छा के कारण देश को लगातार तीसरी बार खराब फसल की आशंका का सामना करना पड़ रहा है, जिसका असर वैश्विक बाजारों और खाद्य तेलों के आयात पर भी पड़ा है। दरअसल दुनिया के दूसरे सबसे बड़े गेहूं उत्पादक भारत के लिए गेहूं महत्वपूर्ण फसल है। पिछले वर्षों की खराब फसल और घटते राज्य भंडार ने घरेलू सप्लाई और स्थिरता के लिए इस वर्ष की फसल के महत्व को बढ़ा दिया है। आगामी आम चुनाव से पहले सरकार के प्रतिरोध के बावजूद खराब फसल की निरंतरता भारत को गेहूं आयात करने के लिए मजबूर कर सकती है, क्योंकि उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और मध्य प्रदेश सहित प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्यों में भारी बारिश और ओलावृष्टि से गेहूं की फसल को काफी नुकसान हुआ है। दरअसल व्यापारियों को भी सरकार के शुरुआती अनुमानों की तुलना में गेहूं के उत्पादन में कमी का अनुमान है। दरअसल प्रतिकूल मौसम की स्थिति के कारण अनुमान कम से कम दो से तीन मिलियन टन कम हो सकता है, जिसको लेकर व्यापारियों के बीच चिंता बढ़ गई है। Bureau report, market times TV.